Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम पांच पॉकेट वाला पर्स बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने चौकोर एक कपड़ा लिया है। तो इसकी लंबाई नौ इंच है और चौड़ाई भी नौ इंच है। और यहाँ पर मैंने चार पट्टी ली हैं कुछ इस तरह की, ठीक है। तो इसकी चौड़ाई यहाँ पर है नौ इंच और लंबाई है साढ़े चार इंच। तीन हमने कुछ इस तरह की जिप ली हैं। तो चलिए इसको किस तरह से सिलते हैं। तो सबसे पहले हमें एक पट्टी को लेना है और इसके ऊपर हम कुछ इस तरह से जिप को रखेंगे और फिर सिलाई लगा लेंगे। अब हम यहाँ पर इसमें दाब सिलाई लगा लेते हैं। तो हमने सिलाई लगा दी है। तो अब हम यहाँ पर एक कपड़े वाली पट्टी रखेंगे इसके ऊपर और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। फिर हमें यहाँ पर क्या करना है, एक दाब सिलाई लगा देनी है, ठीक है। हमने दाब सिलाई को भी लगा लिया है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको कुछ इस तरह से फोल्ड करेंगे। चार इंच तक हमें फोल्ड कर देना है और इसको इस तरह से फोल्ड करके साथ में सिलाई लगा देंगे। और बचा हुआ जो हमारा कपड़ा है तो उसकी कटिंग करेंगे। तो हमने कुछ इस तरह से पॉकेट को सिल लिया है। फिर हम यहाँ पर एक पट्टी और लेंगे और इसको हमें कुछ इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगा देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने सिलाई भी लगा दी है। ये हमारी दूसरी पट्टी है। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो हमने चौकोर कपड़ा लिया है तो इसको हमें कुछ इस तरह से फोल्ड कर देना है और बीच सेंटर पर कट लगा देंगे। तो हमने कट लगा दिया है, इसको कुछ इस तरह से रखेंगे और इस वाली पट्टी को हमें कुछ इस तरह से रख लेना है, ठीक है। और रखने के बाद हम यहाँ पर तीन तरफ से सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और इस तरह से हमें इसको सीधा रखना है। और जिसमें मैंने जिप लगाई है तो इस पॉकेट को भी हमें कुछ इस तरह से रख लेना है, ठीक है। और रखने के बाद हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर हमारी तीन पॉकेट बनकर तैयार हो गई हैं। एक इसके अंदर है और एक ये वाली हो गई है और ये तीसरी पॉकेट हो गई है। तीन पॉकेट हमारी सिलकर तैयार हो गई हैं। तो इसी तरीके से मैंने ये चौथी पॉकेट को भी सिला है जिप वाली। तो इसको हमें कुछ इस तरह से रख लेना है और रखने के बाद हम यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगा देंगे।
तो हमने सिलाई लगा दी है, इसको हमें सीधा रख लेना है और यहाँ पर तीन तरफ़ से सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर हमारी कुछ इस तरह से पॉकेट सिलकर तैयार हो गई है। तो सेम इसी तरीके से हम यहाँ पर भी पॉकेट को सिल लेंगे। तो देखिए दो तरफ़ से हमारी जिप वाली पॉकेट हो गई है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, चारों तरफ़ से साइड में सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने दो इंच चौड़ी पट्टी ली है और पट्टी को कुछ इस तरह से रखेंगे और रखने के बाद हमें यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो अब हम यहाँ पर इस पट्टी को कुछ इस तरह से फोल्ड करेंगे, देखिए आप लोग देख सकते हैं, और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने कुछ इस तरह से एक तरफ़ से पट्टी को सिल लिया है। सेम इसी तरीके से दूसरी तरफ़ भी पट्टी को सिलेंगे। तो इसको हमें कुछ इस तरह से रख लेना है और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। अब हम यहाँ पर भी इसको कुछ इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने चारों तरफ़ से पट्टी को सिल लिया है और इस तरह से हमारी पांच पॉकेट वाली पर्स सिलकर तैयार हो गई है। एक पॉकेट हमारी यहाँ पर आ गई है और दूसरी पॉकेट हमारी यहाँ पर आ गई है और तीसरी पॉकेट हमारी ये हो गई है और एक चौथी पॉकेट हो गई है और एक पॉकेट हमारी इसके अंदर है। पांच पॉकेट हमारी सिलकर तैयार हुई है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। और इसको हमें क्या करना है, कुछ इस तरह से फोल्ड करके रख लेना है, ठीक है। ये पर्स हमने जेंट्स के लिए बनाया है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिल जाएगी। तो मैं मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.